कपास की फसल की बुआई करने वाले किसानों के लिए खुशखबरी है। आपको बता दें कि कपास की कीमतों में उछाल आया है। ऐसे में देश की कई मंडियों में कपास के भाव सात हजार रुपये से ऊपर पहुंच गए हैं। बाजार जानकारों की माने तो कपास के भाव में अभी तेजी जारी रहेगी। उम्मीद जताई जा रही है कि इस साल कपास के भाव न्यूनतम समर्थन मूल्य से ऊपर बने रह सकते हैं, जिससे किसानों को इस बार MSP से ज्यादा बाजार भाव मिलेगा। ये समय फिलहाल उन किसानों और व्यापारियों के लिए कपास की उपज बेचने का काफ़ी अच्छा है, जिन्होंने कपास के भाव बढ़ने की आशा में अपनी कपास को नहीं बेचा। वर्तमान में घरेलू बाजार में बारिश से भीगी हुई कपास की कीमत अड़सठ सौ से सात हज़ार रुपये प्रति क्विंटल है, तो वहीं अच्छी क्वालिटी के कपास की कीमत सात हज़ार से पिचहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल है। बाजार जानकारों के अनुसार इस साल कपास के भाव आठ हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक जा सकते हैं। आपको बता दें कि कपास के भाव कपास की क्वालिटी के अनुसार तय किए जाते हैं। इसमें लंबा रेशा कपास, मध्यम रेशा कपास होता है। वहीं कपास में नमी की मात्रा के आधार पर भी कपास के भाव निर्धारित किए जाते हैं। ज़्यादा नमी वाली कपास के भाव कम और कम नमी वाली कपास के भाव ज़्यादा होते हैं। वहीं कपास बेचने के लिए नमी की मात्रा बारह फीसद से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आपको बता दें कि भारत सरकार की तरफ से हर साल फसल बुआई करने से पहले न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी किए जाते हैं। केंद्र सरकार की ओर से फिलहाल फसल विपणन वर्ष 2023-24 के लिए मध्यम रेशे कपास का MSP छियासठ सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल तय किया गया है, तो वहीं लंबे रेशे वाली कपास का MSP सात हज़ार बीस रुपये प्रति क्विंटल है। फिलहाल मंडियों में कपास के भाव MSP से ऊपर चल रहे हैं। आपको बता दें कि हरियाणा की मंडियों में कपास के भाव लगभग पैंसठ सौ से ऊपर कारोबार करते दिखाई दिए हैं। जींद की उचाना मंडी में कपास का भाव छः हज़ार नौ सौ एक रुपये प्रति क्विंटल है, तो वहीं सिरसा की नई अनाज मंडी में कपास का भाव अड़सठ सौ नब्बे रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया। तो हिसार की मंडी में कपास का भाव अड़सठ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल रहा, तो फतेहाबाद की भट्टू कला मंडी में कपास का भाव छियासठ सौ पिचासी रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिला। ऐसे में बाजार जानकार उम्मीद लगाकर बैठे हैं कि भाव जल्द ही आठ हजार रुपये प्रति क्विंटल को पार कर सकते हैं। Bureau report, market times TV.